Hi friends, how are you? Uh, a very good afternoon to all of you. So today is March 6th. जब हम लास्ट टाइम आए थे ट्वेंटी फिफ्थ या ट्वेंटी सिक्स फेब से, उसके बाद से आज तक का देखते हैं क्या आया है क्या नहीं आया। और इस लेक्चर में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप लोगों की जैसे कंप्लेंट है कि सर पहले आप डेली आया करते थे, अब डेली नहीं आ रहे हैं, हफ्ते में एक बार तो आइए या दो दिन में एक बार तो आइए, उस बारे में भी डिस्कशन करेंगे। अगर इन केस लेक्चर बड़ा हो जाता है तो नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे, नहीं तो आज के लेक्चर में बात करेंगे। शुरू से देखते हैं अब क्या आया है उस दिन के बाद से, जब से हमने लास्ट लेक्चर बनाया उसके बाद क्या क्या आया है। एक तो आपने देखा होगा चेरनोबिल पावर प्लांट का बहुत ज़्यादा आ रहा था यूक्रेन में जो है, यूक्रेन में जो हो रहा है हम देख रहे हैं, इंडियंस फंसे हुए हैं वो सब देख रहे हैं, कैसे निकाला जा रहा है उनको वो सब देख रहे हैं। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन जाते हैं प्रीलिम्स के लिए वो देखना ज़रूरी है। तो चेरनोबिल पावर प्लांट यूक्रेन का सबसे बड़ी बात है कि इसका क्यों उसने कैप्चर करा रशिया ने। ऐसा है कि उसने कोई वहाँ पे न्यूक्लियर ब्लास्ट करना है, ऐसा कुछ करना है, ऐसा कुछ नहीं है। सबसे बड़ी चीज़ वजह क्या है जो उसने चेरनोबिल न्यूक्लियर पावर प्लांट को डेलिबरेटली कैप्चर किया है, क्यों किया है? क्योंकि बेलारूस जो है ना, बेलारूस उसके ऊपर कंट्री है यूक्रेन से ऊपर, तो बेलारूस के साथ रशिया की सारी अच्छी साठगांठ है। और चेरनोबिल जो है ना वो शॉर्टेस्ट रूट है ताकि वो कीव पहुंच सके। कीव जो है यूक्रेन की कैपिटल है, तो कीव से पहुंचने का, कीव तक पहुंचने का शॉर्टेस्ट रूट जो है थ्रू बेलारूस वो चेरनोबिल से होकर गुजरता है, इसलिए उसने चेरनोबिल को कैप्चर किया। ये सबसे बड़ी बात याद रखिएगा, ऐसा कुछ नहीं कि उसने न्यूक्लियर अटैक या ऐसा कुछ करना है। अब इतना जब न्यूज़ में चल रहा है तो चेरनोबिल के ऊपर आपसे एक दो बातें और पूछी जा सकती हैं। जो वर्ल्ड का डेडलीस्ट न्यूक्लियर एक्सीडेंट हुआ था वो यहाँ पे ही हुआ था अप्रैल 1986 में। उसके बाद आपसे ये पूछ सकते हैं कि आज के टाइम पे ये दोबारा से एक्टिव है, क्योंकि देखिए इतना न्यूज़ में चल रहा है तो हो सकता है वो कहते हैं हाँ अब यहाँ पे न्यूक्लियर पावर प्लांट दोबारा शुरू हो चुका है या वहाँ पे प्रोडक्शन हो रही है। ऐसा नहीं है, क्योंकि उस टाइम वहाँ से जो रेडियो एक्टिव रेडिएशन निकली थी वो पूरे यूरोप में फैली थी और उस वजह से अब इसको क्या है, एक प्रोटेक्टिव डिवाइस से कवर कर दिया गया है ताकि रेडिएशन की लीकेज ना हो, और एंटायर प्लांट को डिसेबल कर दिया गया है। ये याद रखिएगा, चेरनोबिल इस टाइम जो प्लांट है वो डिसेबल्ड है, वो काम नहीं कर रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद एक टर्म्स एंड सॉरी जो भी होता है वो टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट में एक ये था कि यूएस यूरोपियन कमीशन ने उनको रशिया के जो उन्होंने यूक्रेन पे अटैक किया है उसको काउंटर करने के लिए कुछ सैंक्शंस लगा रहे हैं। एक उन्होंने ये भी कहा है कि कुछ बैंक्स जो हैं, उनके कुछ जो बैंक्स हैं उसको हम स्विफ्ट से हटा देंगे। स्विफ्ट क्या है? बेसिकली आप इंपोर्ट करते हैं, बाहर से कोई माल मंगवा रहे हैं या कोई बाहर माल भेज रहे हैं, तो देखिए सपोज करिए आपने इंपोर्ट किया, आपने यूएस से कोई माल मंगवाया, आपको माल भेजने से पहले वो कहेगा भैया मेरी पेमेंट करो। आप पेमेंट करेंगे तो वो कहेगा जी देखो पेमेंट मेरे बैंक में एक दिन में शो हो, दो दिन में शो हो, तो इससे आप क्या करिए कि जैसे ही आप पेमेंट करते हैं आप मुझे ना स्विफ्ट कॉपी भेज दीजिएगा। ये बैंक्स का रूल होता है। तो ना आप जिस दिन अगर सपोज करिए आपने सुबह पेमेंट करी तो शाम तक आपके पास ना स्विफ्ट कॉपी आ जाती है और वो आप अपने अगर सेलर को भेजेंगे तो वो समझ जाता है कि हाँ मेरे अकाउंट में पैसे आ गए हैं, चाहे उसके अकाउंट में एक दो बाद दिन बाद रिफ्लेक्ट करें, बट एक स्विफ्ट कॉपी एक रिलायबल सोर्स माना जाता है। अब सबसे बड़ी बात है, क्वेश्चन में आपसे ये पूछा जा सकता है कि स्विफ्ट जो है ये खुद पैसा ट्रांसफर करता है क्योंकि इतना ज़्यादा हाइप किया हुआ है। ऐसा नहीं है, एक स्विफ्ट जो है ना एक मैसेजिंग सिस्टम है, पैसा ट्रांसफर आपका बैंक ही कर रहा है, पैसा ट्रांसफर उसका बैंक ही ले रहा है। बट स्विफ्ट क्या है, एक ऐसा चैनल बना दिया गया है जो वो आपका ना मैसेज एक रिलायबल सोर्स है कि हाँ अगर उसने मैसेज भेज दिया कि हाँ भाई पैसे आपके उस बैंक में चले गए हैं, तो वो एक क्राइटेरिया एक ऐसा डेवलप हो गया है कि हाँ वो लोग मान लेंगे, यकीन कर लेंगे कि हाँ स्विफ्ट अगर कॉपी आ गई है, स्विफ्ट ने अगर मैसेज दे दिया कि हाँ पैसा पहुंच गया उनके बैंक में, तो उसको हंड्रेड परसेंट सच माना जाता है। ठीक है, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो याद रखिएगा एक ये ट्रस्टेड मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है, याद रखिएगा ये सबसे ज़्यादा बात ज़रूरी है। ये मनी ट्रांसफ़र खुद नहीं करता है, मनी ट्रांसफ़र की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, ये याद रखिएगा। It does not actually move money, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए इस बात को भूलिएगा मत। और ये मतलब 200 कंट्रीज़ में ग्यारह हज़ार बैंक्स को सर्विसेज दे रहा है। ये एस्टैब्लिश हुआ था, थोड़ा सा आपको जनरल पता होना चाहिए इसका बेसिक्स, 1973 में एस्टैब्लिश हुआ था। ये ज़रूर इंपॉर्टेंट है, ये कहाँ पे है, अब ये बेस्ड है बेल्जियम में। कौन कौन ऑपरेट करता है इसको, ओवरसी करता है central banks from 11 industrial countries, Canada, France, Germany, Italy, Japan, Netherland, Switzerland, Switzerland, UK, US, besides Belgium, क्योंकि वहाँ तो है ही है। तो इसका नोट्स बना लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ सकते हैं कौन कौन सी कंट्रीज इसको ओवरलुक करती हैं। उसमें आपको ऑप्शन दे सकते हैं चाइना या रशिया, तो याद रखिएगा चाइना रशिया इंडिया नहीं है, और कुछ घुमा फिरा के देंगे नहीं। चाइना जरूर पूछ सकते हैं, रशिया जरूर पूछ सकते हैं, इंडिया जरूर पूछ सकते हैं, तो याद रखिएगा वो नहीं है। स्विफ्ट से पहले क्या था, स्विफ्ट से पहले टेलेक्स चला करता था, बट टेलेक्स आपको पता है बहुत ही स्लो मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है, इसलिए इसको हटा दिया गया, स्विफ्ट से वो कर दिया गया है। अब आपसे पूछा जा सकता है कि स्विफ्ट से हटाने वाली पहली कंट्री होगी रशिया, ऐसा नहीं है, ईरान को भी पहले किया गया है, उस वजह से उसको बहुत ज़्यादा फॉरेन ट्रेड में लॉस हुआ था। और रशिया भी अपनी तैयारी में पहले से ही जुटा हुआ था, उसको पता था ऐसा कुछ होगा, तो उसने अपना एक ऑल्टरनेट तैयार किया है, system for transfer of financial messages, S P F S. तो इसको तैयार किया है वहाँ के सेंट्रल बैंक ऑफ रशिया ने, वो भी इक्विवेलेंट है स्विफ्ट फाइनेंशियल ट्रांसफर सिस्टम का। और आपसे ये पूछ सकते हैं कि रशिया ने ऐसा जो तैयार किया वो पहली बार ऐसा कोई है? नहीं, चाइना भी अपना एक तैयार कर चुकी है cross border interbank payment system C I P S. तो ऐसा कुछ नहीं है, ये सब चीज़ें याद रखने की जरूरत नहीं है, बस आपको बस ये याद होना चाहिए कि हाँ रशिया ने अगर किया तो ऐसा कुछ नहीं है कि सिर्फ रशिया ने किया, इससे पहले भी एक कंट्री कर चुकी है। आपसे पूछ सकते हैं कि रशिया के ऊपर पहली बार ऐसे कोई कंट्री जिसमें सैंक्शन अगर नहीं है, ऐसे पहले नहीं है, ईरान के ऊपर भी लग चुका है। तो और कोई टेक्नोलॉजी कंपनीज हैं? हाँ, रिपल है, एक टाइप की कंपनी है, वो अपना ही ऐसा एक प्लेटफॉर्म बेस्ड ऑफर करती है जिसमें वो इंटरलेजर प्रोटोकॉल, याद रखिएगा आपको इतना याद ना भी रहे, इंटरलेजर जब भी ये बात आए या ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजीज़ की बात आए, ये सब टेक्नोलॉजीज जो क्रिप्टो करेंसी यूज़ करती है बहुत रिलायबल होती है, मतलब इसमें डेटा चोर होने का बड़ा कम डर होता है, तो उस वजह से इसका ये एक ऑल्टरनेट प्रोवाइड कर रही है रिपल। आपसे पूछ सकते हैं रिपल अगर आप न्यूज़ में सुन रहे हैं तो वो क्या चीज़ है, तो आप याद रखिएगा कि ये भी एक स्विफ्ट मैसेजिंग की तरह एक अपने एक प्लेटफॉर्म तैयार कराया इन्होंने, ठीक है। उस पर एक पेज थर्टीन पे था, कई दिनों के बाद हो सकता है जो सिचुएशन यूक्रेन में है वो एक वॉर लग रही है, तो टर्की को वाइस मतलब ऑथराइज करती है कि वो मॉन्ट्रक्स कन्वेंशन जो है वो उसको एक्टिवेट कर सकती है और रशिया की वेसल्स को बैन कर सकती है to entering the Black Sea through the Bosphorus and Dardanelles Strait. अब मैं इसके बारे में सारा बताता हूँ वो क्या है क्या नहीं। रशिया, देखिए आप कोई भी कंट्री है उसको बाहर से माल मंगवाना है तो आएगा तो जहाज से ना, हर चीज़ तो एयरपोर्ट से नहीं आ सकती ना, भारी भारी कंटेनर्स भी होते हैं और फर्स्ट सबसे बड़ी बात है कॉस्टिंग बहुत कम होती है अगर जो आप सी से मंगवाते हैं। तो आपने देखा होगा रशिया का सारा जो नॉर्थ है वो छः महीने तो वहाँ तो बर्फ़ रहती है। अब उसके पास रूट क्या बचता है? एक बचता है ब्लैक सी जो वो वाया यूक्रेन है, क्रीमिया उसको पहले ही एनेक्स कर चुका है। दूसरा है वो वाया टर्की करते हैं। क्या करते हैं ब्लैक सी से ये लोग, देखिए दिखाता हूँ मैं आपको, पहले मैप दिखाता हूँ। ये देखिए ये ब्लैक सी है, ब्लैक सी तक वो अपनी शिप पहुंचाते हैं। ये बॉस्फोरस स्ट्रेट है, बॉस्फोरस स्ट्रेट जो है ब्लैक सी और सी ऑफ मार्मरा के बीच में, यहाँ से पतली सी लकीर है, यहाँ से स्ट्रेट, स्ट्रेट मीन्स जो एक वाटर बॉडी जो दो बड़ी लार्ज वाटर बॉडीज को कनेक्ट करती है, दैट इज कॉल्ड स्ट्रेट। तो ये बॉस्फोरस स्ट्रेट है, ये पतली सी वाटर बॉडी है जहाँ पे आप ये वाइट टिक देख रहे होंगे इस्तांबुल का। यहाँ से ब्लैक सी से उनका शिप पहुंच जाता है सी ऑफ मार्मरा। फिर सी ऑफ मार्मरा और एजियन सी के बीच में है दार्दनेल स्ट्रेट, यहाँ से वो पहुंच जाता है एजियन सी और वहां से फिर ये निकल जाते हैं मेडिटेरेनियन सी पे। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है कि अगर ये वर्ल्ड का ट्रेड करते हैं तो इस टाइम ये पूरे टोटली डिपेंडेंट है टर्की पे। तो रशिया भी अपनी जगह ठीक था कि यार अगर आपने यूक्रेन में नेटो फोर्सेस आ गई, ये लोग ब्लैक सी पे अपनी शिप्स खड़ी कर देंगे, मैं हर जगह से गिर जाऊंगा, मैं वर्ल्ड ट्रेड कैसे करूंगा। ठीक है, तो अब वो कह रहे हैं कि टर्की ऑथराइज्ड है। बॉस्फोरस स्ट्रेट, दार्दनेल स्ट्रेट कहाँ किस किस के बीच में आती हैं, एजियन सी और ब्लैक सी और वाया सी ऑफ मार्मरा को कनेक्ट करती हैं। ये दो मेन स्ट्रेट्स हैं बॉस्फोरस एंड दार्दनेलिस, और ये यही पैसेज है जिससे वो अपनी जो ब्लैक सी से मेडिटेरेनियन सी और उसके बियॉन्ड पहुंच सकता है, या मेडिटेरेनियन सी से अगर इंपोर्ट कर रहा है तो कंट्रीज उसकी ब्लैक सी तक पहुंच सकती हैं। ये जो मॉन्ट्रिक्स कन्वेंशन है ये क्या है? ये एक इंटरनेशनल अग्रीमेंट है जो साइन किया था Australia, Bulgaria, France, Greece, Japan, Romania, Yugoslavia, UK, Soviet Union और टर्की ने। और ये कब से एक्टिवेटेड है, इफेक्टिव है? ये 1936 से है, ये याद रखिएगा। और क्या है कि मॉन्ट्रिक्स कन्वेंशन जो है ये टर्की को फुल कंट्रोल देता है over the water route between the Black Sea and the Mediterranean. जो इन बीच में जो ये सौदा है, ये पूरा का रास्ता है, इसको टर्की को कंट्रोल देती है ये कन्वेंशन। और जो कब जब एक वॉर होता है तो ये पैक्ट जो है टर्की को राइट देता है कि वो रेगुलेट करे ट्रांजिट ऑफ नेवल वॉरशिप्स। मतलब अगर वो बना बंद करना चाहे कि वो कहता है कि इस पैसे से नहीं जाना है, तो कोई भी शिप्स ब्लैक सी तक नहीं पहुंच पाएंगी, या ब्लैक सी से किसको बाहर निकलना और ये बंद कर देता है तो वो कोई बाहर नहीं निकल पाएगी, वो वहीं ब्लॉक हो जाएगी। ठीक है, तो ये टर्की को राइट देता है। और जो भी कंट्री कोस्ट लाइन पे है ब्लैक सी की, मतलब अब आपसे पूछा जा सकता है, ये इंपॉर्टेंट है, क्या क्या पूछा सकता है आपसे, पूछेंगे ब्लैक सी को कौन कौन सी कंट्रीज जो हैं वो सराउंड करती हैं, या कोई चार कंट्रीज दे दी हो सकता है उसमें से एक ना करती हो, वो आपको ऑप्शन दे दें। इसका मैप याद रखिएगा, ज़रूर पढ़ लें आपने। जो any country with the coast line कौन कौन सी है, Romania, Bulgaria, Georgia, Russia and Ukraine. ठीक है, उनको एक तो पहली बात है टर्की ऐसे ही कर सकता है नहीं, टर्की को आठ दिन पहले उनको एडवांस में इंटेंशन बतानी पड़ती है कि उनको अपनी वेसल्स भेजनी है थ्रू द स्ट्रेट्स. ठीक है, आपसे एक ये पूछा जा सकता है कि टर्की अगर ऐसा रोकता है रशिया की वॉरशिप्स को तो ये पहली बार होगा? नहीं, ऐसा नहीं हुआ।
वर्ल्ड वॉर टू में भी टर्की ने प्रिवेंट किया था एक्सिस पावर्स को, एक्सिस पावर्स मतलब जो जर्मनी वाली साइड थी, कि वो अपनी वॉरशिप्स ना भेजे टू अटैक सोवियत यूनियन, और उसी तरह उसने सोवियत नेवी को भी पार्टिसिपेट ब्लॉक किया था ताकि वो मेडिटेरेनियन में ना जाए, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है। एक आपने देखा होगा सिल्वर लाइन का प्रोजेक्ट चल रहा है, आपसे पूछ सकते हैं, it is important for prelims कि silver line project is link to what, मतलब मेट्रो से है, रेलवे से है, तो याद रखिएगा रेलवे है। ये बेसिकली लिंक कर रहा है तिरुवनंतपुरम को in the south to Kasaragod जो नॉर्थ में है। केरला आपने देखा होगा लीनियर पोजीशन में, लंबाई में है, चौड़ाई में नहीं है, लंबाई में है। तो कहते हैं ये इलेवन डिस्ट्रिक्ट्स को कवर करेगा और semi high speed railway project है, और ये रन करेगा कितना, 200 किलोमीटर पर आवर पे। और इसको जॉइंट वेंचर क्या है इसका, ये है एक तो के रेल, ठीक है, it is a joint venture between Kerala government और यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज जो इस प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट करेंगी। डेडलाइन इसकी 2025 रखी हुई है। पूछ सकते हैं आपकी क्या है, क्या वजह है इसके ऊपर इतना ज़्यादा कंट्रोवर्सी चल रही है। देखिए सीधी सी बात होती है, कोई भी प्रोजेक्ट है उसके ऊपर कंट्रोवर्सी क्या होगी, पॉलिटिकल होगी, लोग कहेंगे हमारे घर उजड़ जाएंगे, रास्ते में जो जो घर आएंगे वो सोसाइटीज़ उजड़ जाएंगी, कोई कहेगा सर इससे इको को फ़र्क पड़ेगा, इकोलॉजी को हमारे, फिर कोई कहेगा कि जानवरों को ट्रांजिट मूवमेंट्स पे फ़र्क पड़ेगा। तो ये चार पांच चीज़ें कॉमन ही होती हैं, ठीक है। उसके बाद आज के न्यूज़ पेपर के देख लीजिए, नॉर्दर्न रिवर टेरापिन के बारे में था। ये largest, one of the largest turtles है, याद रखिएगा, लार्जेस्ट फ्रेश वाटर टर्टल्स है to be found in South East Asia. World की मोस्ट एंडेंजर्ड टर्टल्स हैं, ये याद रखिएगा, इनको क्रिटिकली एंडेंजर्ड रखा हुआ आई you C N की रेड लिस्ट में। अगर नाइनटीन सिक्सटीज़ तक की बात करें तो वो बड़ी कॉमन हुआ करती थी, बल्कि मतलब बहुत ज़्यादा पानी पाई जाने वाली, मतलब दे वर एबंडेंट, ठीक है। तो अब अगर हम आपको जो ब्रिटिश एरा का जूलॉजिकल सर्वे देखते हैं तो उस टाइम हमें पता चलता है कि बहुत ज़्यादा थी ये नॉर्दर्न रिवर टेरेपिन, बट उसके बाद क्या इनका शिकार होने लगा, अब ये एक्सटिंक्ट हो चुकी है बहुत ज़्यादा, ठीक है। अभी आजकल ये, पहले तो ये रिवर माउथ्स ऑफ ओडिशा, सुंदरबंस में भी मिलती थी, अब थोड़ा सा इनका कम हो गया, बहुत ज़्यादा एक्सटिंक्ट हो गई हैं। तो इनका जो बचाने का थोड़ा सा वो चल रहा है, वो मेथड्स भी इन्होंने 2008 से ही शुरू किए हैं ताकि इनका कंजर्वेटिव हम कर सकें। और जो वन ऑफ द रीजंस हैं जो इनका पॉपुलेशन जो अनस्टेबल हो रहा है वो है हार्वेस्टिंग। जो हार्वेस्टिंग है, अनसस्टेनेबल हार्वेस्टिंग हो रही है इनके across the subcontinent and South East Asia. जो ये टर्टल्स हैं उनको एक्सप्लॉइट किया जाता है इनकी मीट के लिए, और बड़े कॉमनली पहले तो फिश मार्केट्स ऑफ कलकत्ता के में बिका करती थी ये, अब तो बैन हो गया है क्योंकि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में भी आ गई हैं। पहले तो इनके अंडे भी बेचे जाया करते थे। उसके बाद क्या था कि स्पीशीज़ जो ये अब आजकल कहाँ मिलती हैं, बांग्लादेश में, इंडिया में, इंडिया में कहाँ पे, सुंदरबंस में, कंबोडिया, इंडोनेशिया, मलेशिया। रीजनली ये एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं कहाँ पे, म्यांमार में, सिंगापुर में, थाईलैंड में और वियतनाम में। स्ट्रांगली एक्वेटिक है, ये याद रखिए, ये एक्वेटिक मीन्स पानी में रहती हैं, बट टेरेस्ट्रियल ज़मीनों पे या टाइडल एरियाज पे, एस्टुरीज पे, लार्ज रिवर्स, मैंग्रोव फॉरेस्ट की साइड आती हैं जब वो अपनी नेस्टिंग करती हैं, बच्चों को जन्म देती हैं या ब्रीडिंग करती हैं, ठीक है। इससे ज़्यादा कुछ नहीं था, बट आज बारह मिनट का लेक्चर हो गया, तो I don't want कि आप लोगों को और मेरी बातें सुनने को वो हो।
Uh, कल हम अगर आए तो पक्का डिस्कस करेंगे कि क्यों लेक्चर्स डेली नहीं आ रहे हैं, क्या प्रॉब्लम हो रही है क्या नहीं, ठीक है। That's it for today. Thank you so much for listening and I am really very sorry जो भी आपको प्रॉब्लम्स हो रही हैं, बट आपको न्यूज़ में प्रॉब्लम नहीं आने देंगे। That's it for today. Thank you so much for listening. Have a good day. Bye. Take care. God bless you all.